और और कोई नहीं, हमारा महागुरु, हमारा कंपनी का इंडिया का national trainer mister Chetan Chavda ji की। Please welcome, please welcome sir, please welcome sir.
Thank you very much Sudarshan ji, बहुत बहुत धन्यवाद सर। जय जगन्नाथ आपको, और यहाँ पे हमारे जितने भी साथी उपस्थित है सभी साथियों को जय जगन्नाथ। एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करते हैं आज सभी साथियों का। और सुदर्शन जी ने आज बहुत ही शानदार तरीके से आज की मीटिंग को शुरू किया। थोड़ा भाषा का प्रॉब्लम है, लेकिन आ, उनका जो मैसेज है वो हम लोगों तक पहुंच गया है। बहुत ही जबरदस्त लीडर है। एक बार सुदर्शन जी के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग होनी चाहिए, जोरदार क्लैपिंग होनी चाहिए। अरे सुबह सुबह में दो ताली ज्यादा बजा देंगे तो नींद उड़ जाएगी। बहुत बढ़िया, जबरदस्त, वेरी गुड। तो साथियों, आ, आज आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक हमने रखा है कि भाई बड़ी सफलता कैसे हासिल करेंगे, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में मैं इसका नाम रखना चाहता था कि सारा खेल इसी का है, लेकिन फिर फिर मुझे पता चला कि आज सुबह होने पहले से मुझे लगभग बीस लोग का फोन आ जाएगा किसका खेल है। तो फिर मैंने वो टॉपिक सिंपल सा रख दिया कि बड़ी सफलता कैसे हासिल करें, लेकिन ये एक्चुअल में सारा खेल इसी का है। तो आज एक एक चीज के ऊपर बात करने वाला हूँ, सिर्फ एक चीज के ऊपर, लेकिन आप यकीन मानिए वो सौ सुनार की एक लुहार की उस टाइप की एक चीज है। और आज काफी लोगों के दिमाग खुलने वाले हैं और एक बहुत बड़ी चीज हम लोग को पता चलने वाली है। वो फर्स्ट हाफ में करेंगे। सेकंड हाफ में हम सब लोग जानते हैं कि भी अगस्त महीना है और अगस्त महीने का ये फर्स्ट डे है। आज लकीली गुरुवार जो है, मतलब मेरा जो दिन है वो फर्स्ट को आया है। तो आज मैं आपको फिर से एक बार बताऊंगा कि हम लोग इस महीने कैसे काम करेंगे, कैसे इस महीने हम अपने बिजनेस को ग्रो कराएंगे, हमें प्लानिंग कैसे करना चाहिए, एग्जीक्यूशन कैसे करना चाहिए, कौन कौन सी चीजों का टारगेट सेट करना चाहिए, उस टॉपिक के ऊपर मैं थर्टी मिनट आप लोगों से बातचीत करूंगा। तो <clears throat> सबसे पहले आप सब लोग जानते हैं कि मैं कहानी से शुरू करता हूं। तो मेरे पास दो कहानी है, एक छोटी कहानी है, एक लंबी कहानी है, ठीक है। तो कितने लोग जो है वो छोटी कहानी सुनना चाहते हैं, वो हाथ ऊपर कर दीजिए कि सर छोटी कहानी सुननी है। अच्छा, छोटी कहानी एक मेरे सामने तो मेरी स्क्रीन पे जितने लोग हैं उनमें से दो तीन दो लोगों ने हाथ ऊपर किया, तीन। अच्छा, कितने लोग थोड़ी लंबी कहानी सुनना चाहते हैं कि सर थोड़ी कहानी हो तो थोड़ी लंबी हो, मजेदार हो। चलिए, अच्छा रॉबिन सर ने तो दोनों में ही हाथ ऊपर कर दिया, सर एक ही कहानी सुनने को मिलेगी, दोनों नहीं मिलेगी, ठीक है। थोड़ी सी लंबी कहानी में जाएंगे हम लोग, बहुत ही आ, आ, समझने वाली कहानी है। एक जो आदमी होता है वो आ, अपनी जिंदगी में बहुत से काम करता है, वो बड़ा ही उत्साही होता है, कॉन्फिडेंट होता है, वो जिंदगी में कुछ करना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, बहुत से काम करता है। लेकिन वो क्या करता है कि थोड़े दिन के बाद उस काम से अपना इंटरेस्ट गंवा देता है। यार तीन महीना हो गया, चार महीना हो गया, छह महीना हो गया, कुछ तो हो नहीं रहा है। तो फिर वो नया काम ढूंढता है, फिर नया काम ढूंढता है, फिर नया काम ढूंढता है।
तो वो एक बार परेशान हो गया और उसको भी पता चल गया कि मैं किसी भी काम को सही ढंग से नहीं कर पा रहा हूँ। देखिए, एक तो होता है कि इंसान को प्रॉब्लम नहीं पता, ठीक है, ये एक किस्मत की बात है कि उसको प्रॉब्लम नहीं पता है, एक्चुअली अच्छी बात नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम नहीं पता है ये एक उस व्यक्ति की कंपैरिजन में अच्छी बात है जिसको प्रॉब्लम भी पता है फिर भी उस प्रॉब्लम को रिपीट किया जा रहा है, ठीक है ना। जैसे एक आदमी बोलता है सर मेरा ये ना सिगरेट पीना एक प्रॉब्लम है, मुझे खुद पता है ये अच्छी बात नहीं, फिर भी पी रहा हूँ, ठीक है। बहुत लोग मुझे बोलते हैं ना सर मुझे पता है कि मुझे बिजनेस में जितना टाइम देना चाहिए उतना मैं नहीं दे पा रहा। अब ये आदमी कौन सा है जिसको प्रॉब्लम भी पता है फिर भी उस काम को कर रहा है, ठीक है। तो ये बड़ा ही खतरनाक हो जाता है उसकी कंपैरिजन में जिसको बेचारे को प्रॉब्लम ही नहीं पता है। तो ये आदमी को तो प्रॉब्लम भी पता था कि मैं किसी भी काम को करता हूँ थोड़े दिन बाद उसमें इंटरेस्ट गवा देता हूँ। तो वो फिर गया गुरुजी के पास, बोला गुरुजी मुझे ऐसा कोई मंत्र तंत्र बता दीजिए कि बस मैं जो है जिंदगी में कामयाब हो जाऊं, ये मेरी समस्या है। तो गुरुजी ने बोला इसके लिए एक हवन करना पड़ेगा। और बोलता ठीक है ठीक है गुरुजी कर लेंगे, हवन कर लेंगे। बोला देखो भाई पूरी बात सुनो, ये कोई जैसा तैसा हवन नहीं है, हवन में सामग्री लगेगी। बोला हाँ कोई बात नहीं, जो भी सामग्री सब ले लीजिए। बोला सारी सामग्री मैं ले लूंगा, लेकिन एक जो मेन सामग्री वो आपको लानी पड़ेगी, वो है कि शेर, जंगल का जो शेर है, पिंजरे का नहीं, जंगल का शेर है, उसकी मूछ का एक बाल आपको लेके लाना पड़ेगा। वो जब इस हवन में डालेंगे उसके बाद वो हवन जो है वो सफल हो जाएगा और आप जिंदगी में कामयाब हो जाओगे। तो ये टास्क आपको करना है, ये काम आपको करना है। तो उस आदमी ने सोचा कि भाई मुझे तो अब करना ही करना है, कुछ भी हो जाए, मैंने जिंदगी में बहुत कोशिश की और मेरा ये जो प्रॉब्लम है इसको दूर करने के लिए चाहे कुछ भी करना पड़े, अगर शेर, जिंदा शेर, जंगली शेर की मूछ का बाल लाना पड़े तो मैं लाऊंगा। तो उसको पहले तो ये पता किया कि भाई मेरे आसपास में जंगल कहाँ पे जहाँ पे शेर रहते हैं, आजकल गूगल से सब कुछ पता चल जाता है। तो वो आदमी ने क्या किया, वहां पे गया, चार पांच दिन रुका, दस दिन रुका और लोगों से पूछा यहाँ पे शेर है? बोला हाँ यहाँ आगे से जंगल है, वहां पे शेर है। धीरे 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 करके उसको पता चला, तो एक महीने के अंदर उसको पता चला कि शेर की गुफा कहाँ है। कि देखिए भाई शेर कितना भी बड़ा हो वो दिन में दो दिन में एक बार अपनी गुफा पे जरूर आता है वहां पे रहने के लिए, उसको भी तो अपना प्रोटेक्शन चाहिए, ठीक है। तो उसको एक महीने के अंदर पता चला कि शेर की गुफा कहाँ है। उस एक महीने में उसने, वो फॉरेस्ट रेंजर था, उसके साथ कुछ साठ गांठ कर ली कि भाई मैं जंगल में जाऊंगा आऊंगा, आप मुझे परमिशन दीजिए। अब धीरे धीरे करके वो उसने क्या किया, वो गुफा से थोड़े दूर, लगभग सौ फुट दूर एक बड़ा सा पेड़ था, उस पेड़ में वो चढ़ गया और वहां पे दो दिन तीन दिन रुका और वो देख रहा है कि शेर कब आता है, कब जाता है, कब वो भूखा होता है, कब खाना खाता है। तो उसने शेर को एक महीने तक ऑब्जर्व किया, तो दो महीने का टाइम चला गया। अब दो महीने बाद उसको पता चला कि ये जो शेर है ना, इसका एक पर्टिकुलर टाइम है सुबह यहाँ से निकलने का, फिर रात को वापस आता है, और सुबह जब निकलता है उससे बड़ी भूख लगती है और सबसे पहला काम वो शिकार करने का करता है। तो तीसरे महीने से उसने क्या किया, उसने एक बड़ा सा मांस का टुकड़ा क्या करता था कि शेर की गुफा से वो जो पेड़ था वो पेड़ के पास नीचे जमीन पे रख देता था।
तो थोड़ी देर बाद शेर को जब बांस की खुशबू आती थी तो शेर वहां से उठ के आता था, इधर उधर देखता था, लेकिन वो भूखा इतना होता था कि वो कुछ नहीं देखता था, वो खाता था, फिर देखता था कौन रख के गया, फिर वो चला जाता था। दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, अब शेर को आदत होगी कि भाई सुबह उठो, वहां पे एक खाना पड़ा होगा, वहां जाएगा, खाएगा, कुछ सोचता नहीं है कौन रखा, किसने रखा, कुछ भी नहीं, बस वो खाता है, चला जाता। उसने दो महीने तक शेर को खाना खिलाया, चार महीने का टाइम बीत गया, ठीक है। दो महीने में अब शेर को जबरदस्त आदत होगी कि भाई ये जो है यहाँ पे कोई खाना रखता है, और वो उतना खाना रखता था जितना शेर के लिए इनफ था, मतलब उसके बाद शेर को अगले दो चार घंटे तो कोई भूख लगने वाली नहीं है। और देखिए जंगली जानवर जो होते हैं ना, वो जब तक भूख नहीं लगती शिकार नहीं करते, वो अपने शौक के लिए शिकार नहीं करते, वो सिर्फ अपने पेट के लिए शिकार करते हैं, ठीक है। फिर उसने क्या किया कि अब एक कदम और आगे बढ़ना पड़ेगा। अब वो जब शेर खाना खाना खत्म करता है तो वो पेड़ पे थोड़ी मूवमेंट करता है। ये जो आदमी पेड़ पे छुप के बैठता था ना, वो पेड़ पे थोड़ी मूवमेंट करता है, तो शेर को पता चला पेड़ पे कोई है। लेकिन शेर को अब पेट भर गया, खाना मिल गया, अब कोई टेंशन नहीं, उसको कोई लेना देना नहीं। अब धीरे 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 वो उस तरीके से मूवमेंट करने लगा कि शेर को पता चला अच्छा इधर में कोई इंसान बैठा है, जाए शायद से वही ये खाना रख के जाता है। दो महीने का टाइम और बीता, शेर को भी आदत हो गई खाने की, और शेर उसको रोज देख रहा है, खाते खाते देख रहा है, लेकिन शेर को कोई प्रॉब्लम नहीं, उसको खाना मिल जा रहा है। अब शेर को उसको शिकार नहीं करना है। फिर धीरे धीरे उसने क्या किया कि शेर जो खाना रखता था उससे वो दस फुट दूर खड़ा रहता था। शेर आता है, खाना खाता है, फिर चला जाता है। अब शेर उसको मारता भी नहीं, क्योंकि ये आदत होगी, ये खाने की आदत होगी, शेर को उसको शिकार करने की कोई जरूरत नहीं। फिर धीरे धीरे दो महीने में क्या हुआ कि वो और नजदीक खड़ा रहता था, मतलब वो जहां खड़ा रहता था वहीं पे नीचे एक बर्तन रखता था, उसी में सारा खाना रखता था। शेर आता था, बर्तन में खाना खाता था, चला जाता। फिर एक टाइम ऐसा आया कि वो बैठ गया और अपनी गोद में बर्तन रख दिया, शेर आता है उसकी गोद से उस बर्तन से खाना खा के चला जाता। फिर धीरे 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 उसने एक दिन हिम्मत करके शेर को ऐसे टच किया और उसको ऐसे प्यार से सहलाना शुरू कर दिया। दो महीने तक वो शेर को ऐसे सहला रहा है, शेर उसको खाना खा रहा है, फिर चला जा रहा है। फिर एक दिन शेर जब जबरदस्त भूखा था, खाना खाने में बिजी था, उसने हल्के से उसकी मूछ का बाल खींच लिया। शेर को पता भी नहीं चला और वो वहां से आ गया। और वहां से आया और आके गुरुजी को, एक साल का समय बीत गया था, गुरुजी को बोला कि गुरुजी ये लीजिए शेर का बाल, अब आप कीजिए हवन और तंत्र मंत्र लगाइए और मेरे जीवन में कामयाबी तय कर लीजिए। तो गुरुजी कुछ काम कर रहे थे, हवन की अग्नि चालू थी, गुरुजी ने बाल लिया, ऐसा करके हवन में डाल दिया, बोला जाओ दस दिन बाद आना। ये आदमी एकदम आग बबूला हो गया, बोला गुरुजी ये आप क्या कर रहे हैं, अगर आप गुरुजी नहीं होते तो मैं आपके साथ पता नहीं क्या कर बैठता। ये एक बाल लाने के लिए मैं एक साल से मैंने न जाने कितने पापड़ बेले, आपको पता नहीं मेरा जीवन पूरा बदल गया है, और आपने उसे उठा, उठा के ऐसे अग्नि में डाल दिया।
तो गुरुजी बोले ये बाल किसी काम का नहीं। तो ये आदमी को और गुस्सा आया, बोला क्या बात कर रहे हैं आप, मरते मरते बच्चा हूं इस बाल को लाने के लिए। फिर गुरुजी ने उसे बिठाया, पानी पिलाया, शांति से बातचीत की कि भाई आप मुझे बताइए आप इसको लाए कैसे। तो उसने पूरी कहानी बताई। तो गुरुजी ने उसको बोला देखो अगर आप धैर्य से, अगर आप शांत मन से और दिमाग में धैर्य को रख के एक जंगली से जंगली जानवर को कंट्रोल कर सकते हो, उसके मूंछ का बाल ला सकते हो, तो कामयाबी तो कोई बड़ी चीज है ही नहीं। आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आपके अंदर धैर्य नहीं है। जिस दिन आप मुझे आके मिले थे कि हर पंद्रह दिन में आप बिजनेस बदलते हो, हर एक महीने में बिजनेस बदलते हो, हर दो महीने में बिजनेस बदलते हो, उस दिन मुझे पता चल गया कि आपकी समस्या कोई भी बिजनेस नहीं है, आपकी समस्या कोई स्किल नहीं है, मेहनत भी आप करते हैं लेकिन धैर्य नाम की जो चीज है वो आपके अंदर नहीं है। और धैर्य के साथ आज आपने प्रूव कर दिया कि एक जंगली जानवर के मूंछ का बाल भी आप ला सकते हैं, तो कामयाब होना तो कोई भी बड़ी बात नहीं है। तो धैर्य जो है वो कामयाबी में बहुत बड़ा सीक्रेट है। तो इस कहानी से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे बिजनेस में भी ये बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, हमारा जो बिजनेस है ना ये अलग प्रकार का बिजनेस है। अगर आप इस बिजनेस से एक करोड़ रुपया कमाएंगे ना तो आपको पहले मान लीजिए पांच साल में आपने एक करोड़ रुपया कमाया, तो पांच साल में एक करोड़ रुपया कमाया तो पहले चार साल की इनकम अगर आप टोटल करोगे तो वो पंद्रह बीस लाख रुपया होगी। पांचवें साल की इनकम अस्सी लाख रुपया होगी, यानी कि बाद में जो ट्वेंटी परसेंट टाइम है उसमें टोटल एटी परसेंट इनकम होगी और एटी परसेंट टाइम शुरुआत का जो एटी परसेंट टाइम है उसमें ट्वेंटी परसेंट इनकम होगी। आज आप जिनको देख रहे हैं ना, चार लाख रुपया, पांच लाख रुपया, बासदेव जी उससे भी ज्यादा पैसा कमा रहे हैं, ठीक है, लतीकुल जी कमा रहे हैं, हमारे जितने भी लीडर्स हैं जो आज लाख, चार लाख, पांच लाख, अबू सामा एक लाख रुपया कमा रहे हैं, ठीक है, तो हमारे ब्रजन सरकार सर डेढ़ लाख रुपया कमा रहे हैं। तो ये एक लाख, डेढ़ लाख, चार लाख, पांच लाख ये लोग जो कमा रहे हैं, इनको पूछिए पहले साल क्या इनकम होगी। पहले साल उनको कोई बीस तीस हजार रुपया पहले से आना शुरू नहीं हो गया था। तो ये इस बिजनेस की पैटर्न है जो हम लोगों को यहाँ पे समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, अब मैं अपने मेन टॉपिक पे आता हूँ। देखिए, हम लोग ये जानते हैं कि जिंदगी में कामयाब होने के लिए क्या चाहिए। अगर network marketing की बात करें, direct selling की बात करें, तो कामयाब होने के लिए सबसे पहले चाहिए तो एक अच्छी कंपनी, ठीक है, उसके बाद चाहिए अच्छा प्रोडक्ट, उसके बाद चाहिए अच्छा प्लान, ठीक है, उसके बाद चाहिए एक अच्छा सीनियर, अच्छा अपलाइन, एक अच्छा ट्रेनिंग सिस्टम, अच्छा अपलाइन, अच्छा सीनियर, सब कुछ एक ही हो गया, ठीक है, और खुद की मेहनत। तो अगर हम लोग सही तरीके से बात करें तो अच्छी कंपनी वो तो हमारे पास है, एशिया की सबसे ट्रांसपेरेंट कंपनी है, सबसे फास्ट ग्रोइंग कंपनी है my recharge. अच्छा प्लान तो एशिया का सबसे ज्यादा पैसा डिस्ट्रीब्यूट करने वाला सबसे शानदार प्लान है, जिसमें महज छह लाख बिजनेस वॉल्यूम पे एक लाख रुपया इनकम होती है, ठीक है। तो अच्छी कंपनी भी, अच्छा प्लान भी, अच्छे प्रोडक्ट, इसके बारे में तो मुझे आपको बताने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि जब सोमवार को टेस्टिमोनी का सेशन होता है तो हमारे एक घंटा कम पड़ जाता है, इतने ज्यादा हमें पॉजिटिव फीडबैक इस प्रोडक्ट के आते हैं। अच्छा ट्रेनिंग सिस्टम भी है, अच्छे अपलाइन भी आपको मिल गए, फिर क्यों हम लोग स्ट्रगल करते हैं?
ये सारी चीजें तो है कामयाब होने के लिए। फिर कौन सी एक चीज है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हमें लगता है कि कुछ लोग जो है वो लगता है कि स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत लोग कामयाब हो रहे हैं, डेफिनेटली आगे बढ़ रहे हैं, ये स्ट्रगल भी कामयाबी का एक हिस्सा है। लेकिन मेरा आपसे कहना है कि एक और चीज है जो हिडन है, जो हमें नहीं पता है, और उसकी वजह से शायद वो एक इमेजिनरी हैंड ब्रेक, जैसे आपके पास गाड़ी है, फोर व्हील है, ठीक है, आप उस गाड़ी पूरी टंकी फुल है, आप रास्ता एकदम क्लियर है, रास्ता एक्सप्रेस हाईवे है, सीधा रास्ता है, आप दुनिया के सबसे बेस्ट ड्राइवर है, लेकिन जब तक हैंड ब्रेक खींची हुई है तब वो गाड़ी जो है आगे नहीं जाएगी। तो एक हैंड ब्रेक है जो हिडन है, जो वर्चुअल है, जो हमको पता नहीं है, और उसके बारे में आज आप लोगों से मैं बातचीत करना चाहता हूँ। दुनिया का एक सबसे महान प्लास्टिक सर्जन था, उसका एक बार इंटरव्यू हुआ, उसको पूछा गया कि आपके पास लोग प्लास्टिक सर्जरी के लिए आते हैं? बोला हाँ मेरे पास लोग आते हैं, दुनिया के बड़े बड़े फिल्म स्टार आते हैं, किसी को अपनी नाक छोटी करानी है तो किसी को अपने यहाँ से फैट उतारना है, किसी को ये चेंज करना है, वो चेंज करना है। बहुत से लोग, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, आप ये जितनी भी हीरोइन है इंडिया की, आप उनके दस साल पहले के फोटो देखे, आज के फोटो देखे तो वो आपको बहुत फर्क दिखेगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने बहुत सी प्लास्टिक सर्जरी कराई है और अच्छा दिखने के लिए उन्होंने अपना नाक नक्शे सब कुछ बदल दिया है, ठीक है। तो बोला आपके पास इस प्रकार के लोग आते हैं? बोला ऐसे ही लोग मेरे पास आते हैं जो अपनी, अपने को ऐसा दिखाना चाहते हैं जैसे वो दिखना चाहते हैं। तो उनको सवाल पूछा गया कि भाई आप जब लोगों की प्लास्टिक सर्जरी करते हैं, क्या उसके बाद उनका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है? वो लोगों से इजीली बात कर पाते हैं, वो खुद के बारे में और अच्छा फील करना शुरू कर देते हैं, या वो और भी ज्यादा कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि अब तो मैं अच्छा दिखता हूँ, अभी तो मेरी नाक जो लंबी थी वो ठीक हो गई, या मेरे होंठ जो जैसे होने थे वैसे हो गई, या मेरे गाल से चर्बी चली गई, जो भी है, ठीक है। तो उस प्लास्टिक सर्जन ने कहा कि देखिए 99% केस में लोगों का जब लुक बदल जाता है उसके बाद भी उनका बर्ताव नहीं बदलता है, उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो चेंज नहीं होता है। तो इससे एक चीज पता चली कि इंसान आ, कैसे बिहेव करेगा या उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसा होगा, ये उसके बाहरी लुक पे खाली वन परसेंट डिपेंड करता है और 99% डिपेंड करता है वो खुद को अंदर से कैसे देखता है, ठीक है। आप खुद को अंदर से कैसे देखते हो, इसको बोलते हैं सेल्फ इमेज। सेल्फ इमेज को मैं एकदम सिंपल भाषा में अगर बताऊं तो आपकी इमेज खुद आप कैसे देखते हो, आपके नजरिए से आप कैसे व्यक्ति है, आपके नजरिए से आपका पोटेंशियल कैसा है। एक व्यक्ति खुद के बारे में सोचता है कि सर देखिए मैं कोई जैसा तैसा आदमी नहीं हूं, मैं तो एक करोड़ के डिजर्व करता हूं और मैं करोड़पति बन के रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। और दूसरा व्यक्ति बोलता है सर कोशिश तो कर रहे हैं, सब कुछ तो अच्छा है, अब भगवान को ही पता है मेरे साथ क्या होगा, भरोसा तो नहीं आ रहा है सर पैसा आएगा। तो my recharge इसके भी पास है, my recharge उसके भी पास है, ड्रीम अनलिमिटेड प्लान इसके भी पास है, ड्रीम, ड्रीम अनलिमिटेड प्लान उसके भी पास है, मांगोल इसका भी प्रोडक्ट है, मांगोल उसका भी प्रोडक्ट, ठीक है, अपलाइन इसका भी उसका सेम, दोनों का एक ही अपलाइन हो सकता है। Training system be the best दोनों के लिए, जूम दोनों के लिए ओपन होता है।
लेकिन एक व्यक्ति खुद को देखता है कि मैं जिंदगी में सफलता पाने के लिए आया हूं, मैं डिजर्व करता हूं कामयाब होने के लिए। और दूसरा व्यक्ति ये डाउट में है कि यार क्या मुझे कामयाबी मिलेगी, क्या मैं डिजर्व करता हूं। ये सेल्फ इमेज, ये बहुत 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 बड़ी चीज है। मैं यहां तक कहना चाहूंगा, मैं ऐसे कई सारे लोगों को जानता हूं जिनकी इनकम होनी चाहिए एक लाख, उनकी टीम अच्छी है, उनकी टीम में ट्रेनिंग बढ़िया हो रही है, उनकी टीम में फ्रेंचाइज इनफ है, उनकी टीम में नए फ्रेंचाइज भी खुल रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन उनकी बिलीव सिस्टम है ना वो बहुत छोटी है। इसीलिए वो एक लाख जाने से वो अंदर से घबरा रहे, वो जा ही नहीं पा रहे एक लाख इनकम पे। कोई आदमी एक लाख पे पहुंच गया है, वो जब दो लाख पे जाता है तो वो ऐसे ऐसे डिसीजन लेना शुरू कर देता है, वो ऐसी ऐसी चीजें करना शुरू कर देता है, फिर एक लाख पे आ जाता है। दो लाख पे आने से उसका दिमाग पागल हो जाता है क्योंकि वो दो लाख को हैंडल नहीं कर पा रहा है, फिर एक लाख पे आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक चीज सीखी थी, जैसे आ, हमारे घर में एसी चलता है, एसी में हम लोग एक टेम्परेचर सेट करते हैं, मान लीजिए 22 डिग्री आपने सेट किया है, तो एसी क्या करता है, कंप्रेसर चलाता है और कंप्रेसर कूलिंग देता है, ठीक है ना। तो वो कूलिंग क्या करेगा कि वो जब तक 22 डिग्री आपके कमरे का टेम्परेचर नहीं हो जाता है तब तक कंप्रेसर चालू रहेगा। जैसे ही वो 22 हो गया, उसके एक मिनट के बाद कंप्रेसर सेंस करता है, वहां पे एक सेंसर भी होता है, वो टेम्परेचर को सेंस करता है कि 22 डिग्री हमें ऑर्डर मिला और 22 डिग्री मिल गया, तो अब हमें कंप्रेसर को बंद कर देना चाहिए क्योंकि और कंप्रेसर चलेगा तो ये 20 डिग्री हो जाएगा, लेकिन मेरे कस्टमर को तो 22 डिग्री चाहिए, तो कंप्रेसर बंद हो जाता है, फिर खाली फैन चलता है। फिर धीरे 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 करके वो जैसे ही 23 24 होगा, वो सेंसर फिर से सेंस करेगा कि भाई 24 हो चुका है, हमें तो ऑर्डर 22 का मिला है, फिर से कंप्रेसर स्टार्ट करना पड़ेगा। तो आपने देखा होगा कि एसी में बार बार कंप्रेसर चालू होता है, बंद होता है, चालू होता है, बंद होता है। उसका काम क्या है? उसका एक ही काम है कि उस पर्टिकुलर कमरे का टेम्परेचर 22 को रखना जो आपने सेट किया है। इसको बोलते हैं थर्मोस्टेट। क्या बोलते हैं? थर्मोस्टेट। ऐसे हमारा एक फाइनेंशियल थर्मोस्टेट भी होता है, उसकी भी दो लिमिट होती है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कई लोग ऐसे, जैसे उनकी इनकम बीस हजार से नीचे जाती है वो टेंशन में आ जाते हैं, सर बीस हजार से नीचे आ गए, बोलिए सर क्या करना है। वो अचानक से मीटिंग करना शुरू कर देते हैं, ट्रेनिंग करना शुरू कर देते हैं, प्लान दिखाना शुरू कर देते हैं, मांगोल सेल करना शुरू कर देते हैं, और जैसे ही बीस पच्चीस हजार से ऊपर गई वो कंफर्टेबल फील करते हैं। फिर जैसे पचास हजार आई ना, फिर वो आराम करना शुरू कर देते हैं। तो उनकी दो लिमिट है, ऊपर है पचास हजार, नीचे बीस हजार। बीस हजार बीस हजार से नीचे गई तो वो टेंशन में आ जाते हैं, और पचास से ऊपर गई तो फिर वो आराम में चला जाता है, अरे पचास हजार रुपया आ रहा है, अब तो अब तो चलेगा, अब तो टेंशन नहीं। फिर वो सुनता नहीं है, फोन नहीं उठाता, वो मीटिंग कैंसिल करना शुरू कर देते हैं, वो होम मीटिंग में जाना बंद कर देते हैं। पचास हजार इनकम है, उससे ऊपर नहीं जा पा रहा है वो, ठीक है। तो ये दोनों लिमिट सबकी होती है, आपकी भी होती है, मेरी भी होती है, सबकी होती है। लेकिन बड़े लोग क्या करते हैं, जो लोग बड़ी इनकम करते हैं, ठीक है ना। आशिक अंसारी सर अभी आए थे लास्ट शनिवार को, उन्होंने बोला कि आ, मेरी सात साढ़े सात लाख रुपया इनकम है। तो वो लोग क्या करते हैं, अपने ऊपर वाली लिमिट को बहुत ऊपर लेके चले जाते हैं।
कि सात लाख है ना, अब उसको वो दस लाख कर देंगे, फिर वो बारह लाख करेंगे, फिर पंद्रह, और नीचे वाली लिमिट को भी ऊपर लेके चले जाएंगे। जैसे पहले आशिक अंसारी को अगर बीस हजार से नीचे आता होगा तो वो टेंशन में आते होंगे, अभी वो पांच लाख से नीचे जाएगा तो बोले यार इतना डाउन हो गया मेरा बिजनेस, वो फिर अलर्ट हो जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, नीचे जो बीस हजार की जो रैंक थी, वो सॉरी रैंक नहीं कहूंगा, वो एक लिमिट जो थी ना, उसको वो पांच लाख पे लेके गए, और ऊपर जो लिमिट थी एक लाख की, उसको वो अभी सात लाख, आठ लाख, दस लाख पे लेके गए। तो हमें इस स्क्वायर को ऊपर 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 लेके जाना होता है, ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी है। सेल्फ इमेज जो है वो आप खुद से क्या बात करते हैं उससे बनती है, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों के सामने कुछ चीजें रखना चाहूंगा। यहाँ पे मैं आज आपको दो चीजें शेयर करूंगा। आ, ओके, तो मेरी स्क्रीन यहाँ पे आपके सामने शेयर हो रही है, और हाँ मैं एक बार इसको फुल स्क्रीन पे लेके आता हूँ। देखिए आपके सामने दो बॉक्स है, ठीक है। एक बॉक्स है और उसमें बीच में सर्कल है, उसमें लिखा है यू, ठीक है। आ, बबलू कुमार जी मेरी स्क्रीन आपको दिख रही थी, एक बार हाथ ऊपर कर दीजिए। अच्छा बढ़िया, चलिए। तो ये आप है, ठीक है, और बाजू में ऐसा ही एक बॉक्स बना हुआ है जिसमें बीच में लिखा है एक्स वाई जेड, यानी कि वो वो व्यक्ति है जो my recharge से करोड़पति बन गया है, ठीक है। एक्स वाई जेड मैंने नाम नहीं लिखा है किसी का भी, वो my recharge से करोड़पति बन गया है, या तो एक लाख, दो लाख, पांच लाख इनकम पे चला गया, ठीक है। अभी जब बिजनेस शुरू किया था तो दोनों को ही my recharge मिला, आपको भी my recharge मिला, उसको भी my recharge मिला, आपको भी प्रोडक्ट है, उनको भी प्रोडक्ट है, आपको भी प्लान मिला, उनको भी प्लान मिला। वो भी एक इंडियन व्यक्ति, आप भी एक इंडियन व्यक्ति। अगर आप जेनेटिकल स्ट्रक्चर देखेंगे, यानी कि जो रंग सूत्र, जो जीन्स होते हैं, वो भी लगभग हमारे 80-90% सेम होते हैं, क्योंकि my recharge में जो करोड़पति बने, कोई रशिया से, कोई अमेरिका से, कोई जापान से, कोई चाइना से नहीं आया, कोई बंगाल से, कोई गुजरात से, कोई बिहार से, कोई नागालैंड से, ऐसे ही हमारे आसपास के ही लोग कामयाब हुए। तो पहला जो पिक्चर है वो सेम है। अच्छा, दोनों की लिमिट है, ये जो बाउंड्री मैंने बनाई है ना, ये लिमिट, ठीक है। देखिए हमारा जो दिमाग है ना, ये लिमिट से काम करता है, आपको इस चीज को समझना पड़ेगा। दुनिया में हर व्यक्ति की कोई ना कोई लिमिट होती है, ठीक है, और वो लिमिट सबको पता होती है। जैसे मैंने मान लीजिए कि अभी एक टारगेट दिया आप लोगों को, ठीक है, मैंने मान लीजिए कि आ, आ, रोबिन मंडल सर को एक टारगेट दिया कि रोबिन सर आज आपको ना कुछ लोग को ज्वाइन कराना। रोबिन सर ने बोला ठीक है सर करा दूंगा। मतलब सर अभी सात बजे है, आज शाम तक आपको दो सौ लोग को ज्वाइन कराना है। तो रोबिन सर सीधा बोलेंगे सर ये तो पॉसिबल नहीं, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको किसी को बोला कि आज शाम तक आपको पांच किलो वजन कम करना है, अपना वजन कम कर सकते हो लेकिन आज शाम तक पांच किलो करना है, तो आपका दिमाग सीधा क्या बोलता है, इम्पॉसिबल। आपका दिमाग क्या बोलता है, इम्पॉसिबल। और हमारा दिमाग क्या करता है, जो चीज हमको इम्पॉसिबल लगता है उसको साइड में रख देता है, उसके पीछे काम नहीं करता है, ठीक है ना। जैसे मैंने आपको बोला कि भाई आपको जो है पच्चीस फुट खड्डे में जंप करना है, तो आप उसमें इंटरेस्ट ही नहीं लोगे, बोला नहीं नहीं सर आगे दूसरी कोई बात करो।
ठीक है। तो जैसे किसी को बोला कि भाई आज आपको दस किलो वजन कम करना है, तो वो उस बात में वो दिमाग इंटरेस्ट नहीं होगा, कैसे होगा कैसे का तो कोई बात ही नहीं है। आज शाम तक दो सौ ज्वाइनिंग करनी है। एक प्लानर को बोला आज शाम तक बीस ज्वाइनिंग कर दीजिए, चालीस पचास कर दीजिए, तो वो ट्राई ही नहीं करेगा। लेकिन उसको बोला सर आज शाम तक एक ज्वाइनिंग करनी है, तो वो करेगा, वो प्लानिंग करेगा, ट्राई करेगा, क्योंकि उसको लगता है ये चीज पॉसिबल है। लेकिन जब बोला आज शाम तक आपको अकेले प्लान दिखा के पचास लोग को ज्वाइन करना, तो वो कोशिश ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे एक लिमिट होती है, दुनिया में हर व्यक्ति की लिमिट होती है। हमारे दिमाग को कुछ चीजें पता है प्रैक्टिकल, कुछ चीजें पता है कि ये पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिमिट दिखाई है कि हर व्यक्ति की लिमिट होती है, ठीक है। तो शुरुआत में जब हम देखेंगे तो सबकी लिमिट है, देखिए, ठीक है, दोनों की लिमिट होती है, लेकिन ये ऊपर जो लिमिट है वहां तक जाने का हमारा एक पोटेंशियल होता है, ठीक है। इसको और आगे बढ़ते हैं, मैं दूसरे पेज पे लेके जाऊंगा। हम लोग क्या गलती करते हैं, ये आप जो रेड कलर का डॉट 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 करना बनाया है ना, ये हमारी लिमिट एक्चुअल में ऊपर में है, जो ब्लू कलर का बॉक्स बना हुआ है, लेकिन हमने उसके ऊपर एक काल्पनिक लिमिट पैदा कर दी कि सर मैं तो दो ही प्लान कर सकता, सर मैं तो दस ही हजार कमा सकता हूँ, सर मैं तो इतना ही टाइम दे सकता हूँ, सर मैं तो करोड़पति नहीं बन सकता। तो ये हम लोग क्या करते हैं, एक काल्पनिक इमेज, एक इमेजिनरी एक बाउंड्री बना देते हैं और उसके अंदर रहते हैं। बहुत से लोग हैं जो my recharge करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पाते। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने दिमाग के अंदर एक बाउंड्री बना दी। एक्चुअल बाउंड्री कौन सी है देखिए, अगर आप इसको देखेंगे कि ये एक्चुअल बाउंड्री कौन सी है, इतना हमारा पोटेंशियल है। ये जो चार एरो की है ना कि आप यहां तक जा सकते हो, फिर जैसे आगे बढ़ोगे सेल्फ डेवलपमेंट होता जाएगा, आपका पोटेंशियल और बढ़ता जाएगा और बढ़ता जाएगा। लेकिन हम लोगों ने क्या किया, एक काल्पनिक बाउंड्री बना दी है। और अभी आप लोग रुक जाइए, इस वक्त पे रुक जाइए और खुद को सवाल पूछिए कि आपने कौन कौन सी काल्पनिक बाउंड्रीज बनाई है। जैसे आपको लगता है सर मैं दिन में तीन होम मीटिंग तो नहीं कर सकता, तो क्या ये काल्पनिक तो नहीं है? सर मैं एक लाख इनकम पे तो अगले छह महीने में तो नहीं जा सकता, क्या ये काल्पनिक तो नहीं है? सर मैं पढ़े लिखे लोगों को तो प्लान नहीं दिखा पाता, क्या ये सिर्फ काल्पनिक है या हकीकत भी है? तो आज की मीटिंग में ये ये जो पल है अभी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आज की मीटिंग से आप कुछ भी लेके जाना चाहते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट इस चीज को लेके जाना है आपको कि आपको अपनी बाउंड्रीज को लिखना है और सारी की सारी बाउंड्रीज चेक करने की, कहीं ये मैंने ही तो नहीं बनाई, हकीकत कुछ और है। जैसे एक आदमी को बोला भी आज शाम तक दस किलो वजन कम करना है, तो ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ये एक इम्प्रैक्टिकल है, वो बाउंड्री के बाहर चला गया। लेकिन एक आदमी को बोला आज शाम तक आपको जो है चाय नहीं पीना है, तो ये तो प्रैक्टिकल है, ये तो पॉसिबल है, ये तो काल्पनिक नहीं है। लेकिन उसने सोच के रखा है नहीं नहीं सर मुझे तो हर तीन घंटे में चाय चाहिए, तो वो तो उसने खुद बनाई है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को समझ पाए जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ, ठीक है। अब इस बाउंड्री को बढ़ाएंगे कैसे, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमने जो काल्पनिक बाउंड्रीज बनाई है ना वो सारी तोड़नी पड़ेगी।
तो तोड़ने से पहले पता तो होना चाहिए कि बाउंड्रीज कौन कौन सी है। तो ये तो हर व्यक्ति की अपनी अपनी बाउंड्रीज है, उसको खुद ही देखना है कि कौन सी बाउंड्री है, किसको तोड़ना है, ठीक है। लेकिन एक चीज है, अगर हम सेल्फ इमेज खुद को कैसे देखते हैं, देखिए आपने बहुत सी लाइनें सीखी है, सुनी है कि अगर आप खुद को प्यार करेंगे तो दुनिया आपको प्यार करेगी, अगर आप खुद अपने आप को सम्मान देंगे तो दुनिया आपको सम्मान देगी, ठीक है। तो जब आप खुद मानेंगे कि आप कामयाब हो सकते हैं तभी तो लोग आपको कामयाबी से नवाजेंगे, बहुत ही सिंपल बात है। तो सेल्फ इमेज जो है, ये चेतन सर आपने ये तो बता दिया कि सेल्फ इमेज बहुत इंपॉर्टेंट है, सेल्फ इमेज यानी कि हम खुद को देखते कैसे, लेकिन अब ये तो बताइए कि इसको मजबूत कैसे करें, अच्छे कैसे करें। तो और कुछ चीजें मैं आप लोग को यहाँ पे बताना चाहूंगा। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है विजुअलाइजेशन। देखिए हमारा जो दिमाग है वो दो भाग में बटा हुआ है, राइट और लेफ्ट में, हम सब लोग जानते हैं, राइट ब्रेन और लेफ्ट ब्रेन, ठीक है। तो हमारा जो राइट ब्रेन है वो ज्यादातर इमोशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, फीलिंग्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। और राइट ब्रेन जो है वो विजुअलाइज करता है, मतलब वो पिक्चर्स में देखता है। अगर किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट की वजह से उसका राइट साइड का दिमाग अगर थोड़ा सा डैमेज हो जाता है, ठीक से काम नहीं करता है, तो वो व्यक्ति पिक्चर्स को विजुअलाइज नहीं कर सकता, उसकी फीलिंग मर जाएगी, उसको ना तो ज्यादा गुस्सा आएगा ना किसी से ज्यादा प्यार आएगा, कुछ नहीं होगा, क्योंकि राइट ब्रेन उसके लिए जिम्मेदार है, ठीक है। तो राइट ब्रेन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है फीलिंग्स के लिए और वो रिस्पॉन्सिबल है इमेजिनेशन, इमेजिनेशन के लिए, दो चीज के लिए। अब ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूं ना कि self image, self image, self image, ये एक्चुअल में फीलिंग ही है कि आप खुद के बारे में क्या फील करते हो। एक आदमी फील करता है सर मैं कामयाब नहीं हो सकता, क्यों? बस सर नहीं हो सकता, मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं है। तो ये क्या है? ये एक फीलिंग है। कॉन्फिडेंस भी एक प्रकार की फीलिंग है। आत्मविश्वास, विश्वास क्या है? फीलिंग है एक प्रकार की। गुस्सा भी एक प्रकार की फीलिंग है, ठीक है। जिद भी एक प्रकार की फीलिंग है। तो अगर हमें खुद के बारे में और पॉजिटिव सोचना पड़ेगा, अपनी सेल्फ इमेज को और पॉजिटिव मजबूत करना पड़ेगा, तो एक चीज हमें करनी पड़ेगी और वो चीज है विजुअलाइजेशन, क्रिएटिव विजुअलाइजेशन। विजुअलाइजेशन मतलब आप खुद को जैसा बनना, जैसा बनाना चाहते हो ऐसा खुद को देखना, ठीक है। इसके बारे में पास्ट में भी मैं आप लोगों से टॉपिक कई बार शेयर कर चुका हूं, लेकिन हमारे साथ जूम में हर रोज ही नए नए साथी जुड़ते हैं, तो इसको मैं और थोड़ा डिटेल में लेके जाऊंगा। विजुअलाइज जब आप करते हैं तो सबसे इसमें कुछ नियम है। पहला नियम है कि भाई आप वो विजुअलाइज करें जो आप चाहते हैं, आप वो ना विजुअलाइज करें जो आप नहीं चाहते। जैसे एक आदमी विजुअलाइज करता है मैं बीमार नहीं हूं, मैं बीमार नहीं हूं, मैं बीमार नहीं हूं, तो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है ना वो नहीं को नहीं समझता, वो सीधा पकड़ लेता है बीमार, वो बीमारी का चित्र पैदा कर देता है और आप लोग बीमार पड़ जाते हैं। तो आपको पॉजिटिव वे में विजुअलाइज करना पड़ेगा कि मैं स्वस्थ हूं, मैं स्वस्थ हूं, मैं एकदम स्वस्थ हूं, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है। आपकी इनकम कितनी है। मैं कई बार वर्कशॉप में एक दस मिनट का सेशन लेता हूँ, लोगों को आंख बंद करके विजुअलाइज करवाता हूँ। अब सुबह साढ़े छह बजे का टाइम है, अब ये कराऊंगा तो काफी सारे लोग फायदा उठा के सो जाएंगे उसमें, ठीक है। तो अभी यहाँ पे नहीं कराएंगे, उसको वर्कशॉप तक ही रहने देते हैं। पॉजिटिव वे में विजुअलाइज करना है। दूसरा है कि प्रिसाइज, आप देखिए विजुअलाइजेशन कैसा है पता है, अगर आप किसी को मैसेज भेजना चाहते हैं तो आप उसके दस आंकड़े सही डालने पड़ेंगे आप, ठीक है ना। अगर वो दस आंकड़ों में से एक भी आंकड़ा आपने आगे पीछे डाल दिया तो वो मैसेज किसी और को पहुँच जाएगा, वो उस एड्रेस पे नहीं पहुंचेगा। जैसे पहले के जमाने में क्या आता था, वो एक पोस्ट कार्ड आता था, लोग खत लिखते थे ना एक दूसरे को, मामा को खत लिखते थे, ठीक है। अच्छा, मामा के ऊपर से एक जोक याद आ गया, जोक सुना था आपको। एक बार क्या हुआ, एक एक आदमी मामा बन के अपनी बहन के घर पे मेहमान बन के गया। तो दो दिन रुका, तीसरे दिन जब वो जा रहा है तो उसके दो भांजे पीछे पड़ गए। बोला मामा ध्यान से जाना, देख के जाना, आराम से जाना। बोला हाँ बेटा देख के जाऊँगा। तो इधर से बोलता है, दूसरा बोलता है मामा देख के जाना। बोला हाँ हाँ बेटा देख के जाना। तो फिर ये पहला बोलता है मामा पहुँच के फोन करना। बोला हाँ हाँ बेटा पहुँच जाऊँगा। ऐसा करके मामा जो है वो गाड़ी में बैठता है। तो जैसे गाड़ी में बैठा वो दूसरे दरवाजे पे आ गया दूसरा भांजा, मामा खोलो जल्दी खोलो। बोला क्या हुआ? बोला वहाँ पहुँच के फोन करना। बोला हाँ बेटा पहुँच जाऊँगा। अब मामा जैसे ही गाड़ी चालू किया फिर पीछे से भाग आ रहा है, मामा मामा। बोला क्या हुआ? देख के जाना मामा। बोला हाँ बेटा देख के जाऊँगा। अब मामा वो सड़क गाँव की रगड़ धगड़ थी तो धीरे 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 जा रहा है। वो पीछे ग्लास में देखा कि दोनों भांजे साइकिल लेके आ रहे हैं, पाँच किलोमीटर हो गए। वो रुका, बोला क्या हुआ बेटा? बोला मामा देख के जाना, आराम से जाना। फिर मामा को समझ में आया, अच्छा। फिर जेब से बटुआ निकाल के दोनों को सौ सौ रुपया देते, बोला हाँ मामा आप जाओ, ठीक है कोई बात नहीं। वो एक आदत होती है ना, मामा जब जाता है तो कुछ ना कुछ पैसा देता है खर्च करने। वो मामा दे नहीं रहा था तो ये कोड वर्ड में बोल रहा है मामा देख के जाना, मामा देख के जाना। <laughs> ठीक है। अब तो क्या है, मामा आते नहीं, पैसा देते नहीं, देना है तब भी लोग गूगल पे कर देते हैं, ठीक है। वो जमाना चला गया, वो हम लोगों ने जिया है, आजकल के बच्चे नहीं जी पाएँगे उस चीज को। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि भाई आप जो है अपनी सेल्फ इमेज के लिए विजुलाइज करें। आपको विजुलाइज करना पड़ेगा, आपको पर्टिकुलर चीजें देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो पहला मैंने आपको बताया पॉजिटिव वे में, दूसरा प्रिसाइज पर्टिकुलर, और तीसरा है प्रेजेंट टेंस में। अच्छा, एक आदमी विजुलाइज कर रहा है कि भविष्य में मेरे पास बढ़िया सी गाड़ी होगी। वो भविष्य, भविष्य मतलब क्या? तो आपका दिमाग विजुलाइज करता है मतलब बढ़िया सी गाड़ी अभी नहीं मिलेगी इसको, भविष्य में। भविष्य तो यहाँ से सौ साल बाद भी है, ठीक है। अच्छा, एक आदमी ने विजुलाइज किया था कि आ, मैं एक बढ़िया से एसी वाले कमरे में बैठा हूँ और मेरे पास बहुत पैसा है, पैसा कभी खत्म नहीं हो, इतना पैसा, ठीक है, और मेरे पास एक बढ़िया सी बंदूक भी हो, तो उसको एटीएम का चौकीदार बना दिया किस्मत ने। अब देखिए एटीएम के एटीएम का चौकीदार है, वो एसी में बैठता है, ठीक है, उसके पास एटीएम मशीन है, पैसा कभी खत्म नहीं होगा, और उसके हाथ में बंदूक भी होती है। तो आधा अधूरा विजुलाइज करोगे तो ऐसा होगा। एक आदमी ने विजुलाइज किया कि मैं पैसा गिन रहा हूँ, पैसा गिन रहा हूँ, पैसा गिन रहा हूँ, ऐसा विजुलाइज करता है, उसको बैंक में कैशियर का नौकरी मिल गया।
ठीक है, क्या हो गया, कैशियर का नौकरी मिल गया, पैसा गिन गिन के लोगों को दे रहा है। तो आपको पर्टिकुलर भाई आपको क्या चाहिए उस रूप में आपको विजुअलाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तीसरी जो चीज है वो मैंने बताया कि प्रेजेंट टेंस में, ठीक है ना। तो जैसे आप विजुअलाइज करते हैं, देखिए आपका जो हमारा जो दिमाग है ना, उसकी एक एक भोलापन है दिमाग का, एक कमजोरी है, उसको समय का पता नहीं चलता। और उसको विजुअलाइज जब आप करते हैं ना आंख बंद करके, तो उसको सच झूठ पता नहीं चलता, उसको सच और झूठ जो है वो पता नहीं चलेगा। जैसे अभी मैं आप लोग को कहूंगा कि अगर आप आंख बंद करके सोचेंगे, आंख बंद करके सोचेंगे कि आपके हाथ में एक नींबू है, आपने नींबू को काटा और ऐसे करके नींबू को अपने अपनी जबान पे उसके रस को डाला, तो अभी देखिए आपके यहाँ पे कुछ मूवमेंट चालू हो जाएगी, यहाँ पे खिंचाव शुरू हो जाएगा, आपको गले में रस आना शुरू हो जाएगा, आप कुछ कुछ लोग को तो खट्टा भी लगना शुरू हो जाएगा, क्योंकि हमारे दिमाग को रियलिटी और विजुअलाइजेशन का बीच का फर्क नहीं पता है, ठीक है। तो प्रेजेंट टेंस में कि अभी मेरे पास ये चीज है, जो भी आपको चाहिए, सबसे पहला काम तो क्या चाहिए वो विजुअलाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए आप जब भी सोचते हैं ना तो हम बोलते हैं, हम जो भी सोच रहे हैं वो लोग हम हम बोलते हैं, लेकिन वो सिर्फ हमको सुनाई देता है। आप जब भी कुछ अच्छा बोलते हैं तो सबसे पहले आप सुनते हैं, और जब भी कोई नेगेटिव बोलते हैं तब भी सबसे पहले आप सुनते हैं। इसलिए शब्दों का बड़ा महत्व है, बड़ा महत्व है शब्दों का। आप क्या बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, इसका अपना एक महत्व है। एक आदमी आश्रम में गया, दो लोग आश्रम में गए और पंद्रह दिन तक मेडिटेशन करने के लिए गए थे, लेकिन दोनों ही जो थे स्मोकर थे, मतलब उनको सिगरेट पिए बिना चलेगा नहीं। तो पहला आदमी गुरुजी के पास जाके बोलता है, गुरुजी मैं यहाँ पंद्रह दिन के लिए आया मेडिटेशन के लिए, लेकिन क्या मेडिटेशन करते करते बीच बीच में मैं कभी सिगरेट पी सकता हूँ? उसने बोला भाई ये आश्रम है, इधर सिगरेट विगरेट अलाउड नहीं है। ठीक है। दूसरा गया, बोला मैं भी पूछ के आता हूँ गुरुजी से। बोला पूछ के कोई फायदा नहीं, मैं पूछ के आया हूँ, मना कर दिया उन्होंने। बोला तू देख तो सही मैं क्या करता हूँ। वो गुरुजी से पूछने गया, जब वो वापिस आ रहा है तो सिगरेट पीता पीता आ रहा है। बोला तू सिगरेट कैसे पी रहा है? बोला मुझे गुरुजी ने परमिशन दी। क्या बात है, तुझे परमिशन दे दी कैसे? बोलता है मैंने वहां जाके गुरुजी को पूछा कि गुरुजी मैं यहाँ पंद्रह दिन मेडिटेशन के लिए आया हूँ, क्या मेडिटेशन करते करते मैं सिगरेट पी सकता हूँ? देखिए पहले ने क्या पूछा था कि सर मैं सिगरेट पीते पीते मेडिटेशन कर सकता हूँ, ये पहले ने पूछा था, शायद मैं मिस कर गया आपको बताना। पहले ने पूछा था मैं सिगरेट पीते पीते मेडिटेशन कर सकता हूँ, बोला ये थोड़ी हो सकता है भाई सिगरेट पीते पीते मेडिटेशन। लेकिन दूसरे ने क्या पूछा, क्या मेडिटेशन करते करते मैं सिगरेट पी सकता हूँ? तो गुरुजी ने सोचा कि भाई मेडिटेशन तो कर रहा है ना, बीच में पी लेना कोई बात नहीं, लेकिन मेडिटेशन तो कर रहा है ना। हाईलाइट क्या हो रहा है, ये शब्दों का खेल है। आप क्या शब्द, आप अपनी बीवी को जाके बोलोगा, दो एक लाइन बताता हूँ, प्रैक्टिकल करके देख सकते हो, झगड़ा होगा तो मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, ठीक है। आप अपना बीवी को जाके बोलो कि तुम बहुत खूबसूरत हो लेकिन बुद्धू हो एक नंबर की।
ठीक है, अब इस लाइन को उल्टा कर दो कि तुम एक नंबर की बुद्धू हो लेकिन हो बहुत खूबसूरत। अब देखिए दोनों ही बात बात तो दो ही बता रहे हो, आप उसको बुद्धू भी बोल रहे हो और खूबसूरत भी बोल रहे हो, लेकिन जब आप सीक्वेंस चेंज कर देते हो तो उसका अर्थ बदल जाता है, उसका पूरी तरीके से जो है वो इफेक्ट चेंज हो जाता है। तो आप खुद से क्या बात करते हैं? मैं आप लोगों के लिए एक गाना लेके आया हूं, ठीक है, आ, और शायद मैंने पास्ट में भी कभी इसके बारे में बात की थी कि एक गाना, जबरदस्त गाना, मैं गाऊंगा नहीं, बहुत अच्छा सिंगर नहीं है, लेकिन आप, आप सब लोग जानते हैं कि आपने ये गाना शायद सुना भी होगा। तुम्हें अपना साथी बनाने से पहले मेरी जान मुझको बहुत सोचना है। सुना है? कितने लोगों ने सुना? हाथ ऊपर कीजिए। सुना है ना? हाँ, काफी लोगों ने सुना है, जो लोग हिंदी गाने सुनते हैं। तो पहले तो ये भाई साहब क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं। हजारों आंधियां आए, हजारों बिजलियां चमके, कभी साथ कभी साथी को तन्हा राह में नहीं छोड़ा करते। उसके बाद शुरू करते, तुम्हें अपना साथी बनाने से पहले मेरी जान मुझको बहुत सोचना है। आगे बोलते हैं, मोहब्बत की दुनिया बसाने से पहले मेरी जान मुझको बहुत सोचना है। ठीक है, तुम्हें अपना साथी बनाने से पहले मेरी जान मुझको बहुत सोचना है। और आगे देखिए, कहां से लाऊंगा मैं रेशम की साड़ी, ये बंगला ये मोटर नहीं ले सकूंगा। ठीक है, मेरा दिल ही बस एक मालकियत है, जो चाहो तो तुम ले लो। अब ऐसा कोई लड़का आज की डेट में किसी को फॉलो करेगा, प्रपोज करेगा, तो क्या लड़की हाँ बोलेगी? पॉसिबल नहीं है। ठीक है, शब्दों का पावर है। आप आजकल के मूवी देखिए, आजकल के सॉन्ग देखिए, क्या क्या गाने हैं, क्या कॉन्फिडेंस है। ठीक है, तो आप किस कॉन्फिडेंस से लोगों से बात करते हैं, आप किस कॉन्फिडेंस से खुद से बात करते हैं, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जब आप विजुअलाइज करते हैं तो शब्दों का सिलेक्शन कीजिए, आप क्या शब्द बात करते हैं, क्या विजुअलाइज करते हैं, और पर्टिकुलर चीजों में जाइए। धीरे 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 वो इमेज होती जाएगी, क्लियर होती जाएगी। जैसे आप बोलते हैं मेरे पास एक बढ़िया सा घर है, तो आपको घर दिखना शुरू हो जाएगा। फिर और डिटेल में जाइए, और डिटेल में जाइए कि भाई मेरा घर फ्लैट है या डुप्लेक्स है, कौन कितने कमरे हैं, कमरों में अंदर कलर कौन सा है, दीवारों पे कौन सा कलर है, उसके बाद टीवी कौन सी कंपनी का है, कितना बड़ा टीवी है, सोफा सेट कहाँ पे लगा हुआ है, खिड़की कहाँ पे है, एसी कहाँ पे लगा हुआ है, कौन सी कंपनी का एसी लगा हुआ है। ये जितना आप जब बालकनी में खड़े रहते तो आपका व्यू कैसा दिखता है, आसपास में कैसा है, कैसा फीलिंग आ रहा है, इसको जितना और क्लियर तरीके से लेके जाएंगे आपकी सेल्फ इमेज और भी जबरदस्त हो जाएगी। देखिए मेरा मेन जो टॉपिक वो ये है कि जब तक आप खुद को ये कन्विंस नहीं करोगे कि हाँ मैं करोड़पति बन सकता हूं, तब तक कंपनी बढ़िया है, प्लान बढ़िया है, प्रोडक्ट बढ़िया है, सिस्टम बढ़िया है, अपलाइन बढ़िया है, मार्केट बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी।
ये एक हिडन ब्रेक है कि जब तक सेल्फ इमेज, जो बिलीफ सिस्टम, एमडी सर बोलते हैं इसको बिलीफ सिस्टम, कि भी आपकी बिलीफ सिस्टम क्या है। आपकी बिलीफ सिस्टम है आप पांच लाख रुपया कमाओगे, आपकी बिलीफ सिस्टम है आप दस लाख रुपया कमाओगे, आपकी बिलीफ सिस्टम है कि लोग आपके साथ जुड़ेंगे, आपकी बिलीफ सिस्टम है कि आपकी इंडिया भर में टीम बनेगी। जब तक वो बिलीफ सिस्टम कमजोर है तब तक बाकी सारी चीजें जो काम नहीं करेगी। और उस बिलीफ सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए हमें पहला काम करना है विजुअलाइजेशन का। अब विजुअलाइजेशन में मैंने आपको तीन चीजें बता दी कि भाई आपका एकदम परफेक्ट होना चाहिए, प्रिसाइज होना चाहिए, ठीक है, पर्टिकुलर होना चाहिए, पॉजिटिव वे में होना चाहिए और प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए। भविष्य का बात करके नहीं, आज अभी है ऐसा मान के आपको करना पड़ेगा। अब ये विजुअलाइजेशन एक बार करने से नहीं होता है, ठीक है, इसमें कुछ और चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे आप इसको कितनी बार करते हो, फ्रीक्वेंटली, रिपीटेशन। एक आदमी ने बढ़िया तरीके से विजुअलाइज किया लेकिन एक बार किया, लेकिन एक आदमी रोज सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम उसको कर रहा है, तो वो जो रोज कर रहा है ना उसको रिजल्ट मिलेगा। तो रिपीटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा है कि आप इसको कितना फील कर रहे हो, दिमाग से नहीं करना, फील कीजिए। जैसे आपने अपने घर को विजुअलाइज किया तो उसको फील कीजिए, कितना फील कर सकते हैं आप। गाड़ी को भी फील कीजिए, जितना ज्यादा महसूस कर पाओगे उतना ज्यादा उसके लिए पॉजिटिव चीजें आपके दिमाग में क्रिएट होगी। जैसे आप एक घर बनाते तो उसको फिर आप पानी, दीवार को पानी देते हैं ना, जैसे आपने छत की ढलाई कर दी तो फिर उसको एक हफ्ते तक पानी देते हैं, वो और मजबूत होता है। तो आपने जो पिक्चर बनाया, जो विजुअलाइज किया है, उसको पानी देने का मतलब है कि आप उसको ज्यादा फील करें और फील करें और फील करें। और तीसरी चीज है कितने लंबे समय तक उस इमेज को आप अपने दिमाग में रख सकते हैं, एक मिनट तक, दो मिनट तक, तीन मिनट तक, पांच मिनट तक, दस मिनट तक। फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि आप जैसे कहीं पे भी भीड़ में भी आंख बंद करके उसको विजुअलाइज करेंगे तो एक मोमेंट के अंदर उस पिक्चर को भी देख पाएंगे, उस चित्र को देख पाएंगे और उस फीलिंग को भी आप फील कर पाएंगे। ठीक है, तो पहला काम है विजुअलाइज करना। दूसरा काम है कामयाब लोगों को स्टडी करना। भाई कितने कामयाब लोग हैं my recharge में, आप उनसे मिलिए ना, पूछिए ना। आप मिलिए लतिकुल जी से, आप मिलिए वासुदेव जी से, आप मिलिए अभिजीत नंदी से, रोबिन मंडल सर से, ब्रोजन सर से, जोहिता मैडम पचास हजार ऊपर कंटिन्यू इनकम कर रहे हैं, एक लाख की तरफ जा रहे हैं। आप मिलिए उनसे, मिलिए गोविंद शर्मा से, आशिक अंसारी से, प्रेम लिंबू से, हमारे मेघालय के भी लीडर है, हमारे आसाम के अबू सामा सर है, हमारे भावेश सर है, भावेश भावेश डेका सर है, कितने लीडर है हमारा, कमी थोड़ी है my recharge में। आप बैठिए उनके साथ, मौका मत गवाइए, कभी उनके साथ मिलने का मौका मिले, अपनी अपलाइन में जो लीडर उनके साथ मिलिए, बैठिए, उनसे वार्तालाप कीजिए, ठीक है, उनको स्टडी कीजिए कि कैसे उन्होंने शुरुआत की थी, शुरुआत में क्या क्या दिक्कतें आई थी। और ये आपको इतना टाइम भी निकालने की जरूरत नहीं है, यूट्यूब पे वीडियोस अवेलेबल है, वो आपके साथ भी आते हैं, मीटिंग्स में आते हैं, ट्रेनिंग्स में आते हैं, वो अपनी कहानी सामने से स्टेज पे जाके बताते हैं। लेकिन कुछ लोग उस सब उस टाइम पे ना व्हाट्सएप में फॉरवर्ड कर रहे होते हैं कि भाई आज बीस तारीख है, स्मार्ट कंज्यूमर कर लेना वरना तुम्हारा छूट जाएगा।
वो भी जरूरी है, लेकिन आप अभी तो देखिए कहाँ पे मीटिंग में बैठे हुए, ठीक है ना। तो दूसरा जो रीजन है वो है कामयाब लोगों को स्टडी करना। इससे बेयॉन्ड चले जाइए आप, इससे आगे चले जाइए। आप स्टडी कीजिए धीरूभाई अंबानी को, आप स्टडी कीजिए स्वामी विवेकानंद को, आप स्टडी कीजिए इलोन मस्क को, ठीक है, आप स्टडी कीजिए मुकेश अंबानी को, उनकी स्ट्रेटेजीज को, ठीक है, आप स्टडी कीजिए रतन टाटा को स्टडी कीजिए, आप उससे भी आगे चले जाइए, दुनिया के जो महान लोग हैं उनको स्टडी कीजिए, अल्बर्ट आइंस्टाइन को स्टडी कीजिए, न्यूटन को स्टडी कीजिए, बड़े बड़े लोग क्या क्या लिख के गए, किताबें पढ़िए। देखिए किताब जो है ना, बुक्स, ये ये जो बुक्स है ना, ये कौन लिख के आता है? ये तो लोग ही लिखते हैं ना, लोग ही लिखते हैं ना बुक्स, ठीक है। तो जब एक व्यक्ति जिंदगी में कुछ हासिल करता है, अपनी जिंदगी भर का ज्ञान इसमें वो देता है, उसको स्टडी कीजिए, क्योंकि वही चीजें खुद महसूस करने के लिए आपको तो एक जिंदगी गुजर जाएगा, तो वो एक जिंदगी गुजारने की जरूरत नहीं है। दूसरा जो काम है सेल्फ इमेज। क्यों? क्योंकि जब कोई काम कोई व्यक्ति करता है और हम उसे स्टडी करते हैं तो हमारे अंदर भी उसके जैसा बनने के चाहत पैदा होती है, हमारे अंदर बिलीफ क्रिएट होता है कि अगर ये कर सकते तो हम भी कुछ ना कुछ तो कर सकते हैं भाई। अगर ये करोड़ों रुपए कमा सकते हैं तो हम एक करोड़ तो बिल्कुल कमा सकते हैं, वो बिलीफ आएगा। वरना क्या होगा पता है, हम मार्केट में साइकिल से आदमी जा रहा है, कोई बेचारा गरीब है, उसको देखते हैं, वो सारे इनपुट हमारे दिमाग में जाते हैं, तो हमें लगता है यार वो बेचारा साइकिल पे, मैं बाइक पे तो जा रहा हूँ, हम उसी से खुश हो जाते हैं, ठीक है। तो दूसरा स्टेप है अपनी सेल्फ इमेज को अच्छा बनाने के लिए, और वो है स्टडी कीजिए, लोगों को स्टडी कीजिए। तीसरी जो चीज है वो है कि छोटे छोटे डिसिप्लिन डेवलप कीजिए। मैं इसके बारे में आप लोग को बता चुका हूं। Self discipline is key to success. Self discipline is main key to the self image, self development. आपने सुबह में डिसाइड किया कि भाई आज पूरे दिन में जो है मैं कम से कम चार लोगों को मांगोल की खूबियां बताऊंगा, और आपने पांच को बता दिया। आप शाम को देखिए इतने खुश हो गए, आज आप थकेंगे नहीं, आज आपको नींद भी नहीं आएगी, आप थकान नाम की चीज भूल जाएंगे। लेकिन आपने डिसाइड किया कि आज के दिन में मैं चार लोगों को मांगोल की बात बताऊंगा और एक को नहीं बताया, तो आज आपका सेल्फ इमेज डाउन भी होगा, क्योंकि आप खुद के बारे में सोचे यार मैंने ये तो डिसाइड किया वो तो मैंने किया नहीं, मैं कैसा आदमी, मैं सिर्फ डिसाइड करता हूं करता नहीं। तो आपकी सेल्फ इमेज, खुद के नजर में आदमी गिरता है, ठीक है, तो खुद के नजर में कभी नहीं गिरना, ये बात बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। और ये जितना आप करोगे ना उससे आपकी इंस्पिरेशन डेवलप होगी, इंस्पिरेशन डेवलप होगी, मोटिवेटेड रहिए, इंस्पायर्ड रहिए, ये चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है। इमरजेंसी पावर डेवलप होता है। एक कहानी सुनाता हूं जबरदस्त। एक आदमी क्या करता है, वो बेचारा छोटी मोटी मजदूरी कर रहा है, एक बड़ी कंपनी में काम कर रहा होता है, लेकिन उसके पास साइकिल भी नहीं थी, तो वो अपने घर से उस कंपनी में जाता था, चल के जाता था। एक दूर दराज गांव में वो कंपनी किसी ने खोली थी, तो अपने गांव से वो चल के जाता था, उसको एक घंटा लगता था पहुंचने के लिए।
तो वो तीन बजे दोपहर के बाद चलना शुरू करता था, चार बजे कंपनी पहुंचता था। उसके बाद बारह बजे वो उसकी शिफ्ट खत्म होती थी और बारह बजे चल के वापस आता तो रात को एक बजे घर पहुंचता। तो किसी ने उसको बोला कि भाई ये ये जो तुम्हारा रास्ता है ना, इसका एक शॉर्टकट। क्या शॉर्टकट है? बोला इसमें चालीस मिनट बचेगा आप। चालीस मिनट बचेगा? हाँ, जाते वक्त चालीस मिनट, आते वक्त चालीस मिनट। कहाँ से रास्ता? लेकिन एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है? वो रास्ता कब्रिस्तान में से गुजरता है। अगर आप कब्रिस्तान में से गुजर सकते हो, चल के जा सकते हो, तो आप वो जो घूम के जाते हो ना, वो चालीस मिनट का रास्ता आपका बच जाएगा। तो वो आदमी ने पहले तो बोला नहीं भाई कब्रिस्तान में से कौन जाएगा, लेकिन अभी दिमाग में बात तो चली गई कि यार उधर से जाऊंगा तो चालीस मिनट कम पड़ जाएंगे, ठीक है। तो उसने सोचा दिन में एक बार ट्राई करता हूँ, दिन में तो कोई दिक्कत नहीं। तो वो तीन बजे जब जाता है तो देखा वो चालीस मिनट पहले पहुंच गया, ठीक है। मतलब जो एक घंटे का टाइम लगता था उसमें से चालीस मिनट बच गए, वो बीस ही मिनट में वहां पे पहुंच गया। तो क्या बात है, बीस मिनट में पहुंच गया, चालीस मिनट बच गए मेरा, अब तो दिन में यहीं से आऊंगा। अब जब दिन में जाता है ना तो दिमाग में फिर ख्याल आता है रात में भी आ सकता हूँ, क्या प्रॉब्लम है, कुछ तो है नहीं, कब्रें पड़ी हुई है, लोग पड़े हुए मरे हुए, कोई दिक्कत नहीं है। तो धीरे धीरे करके वो रात को भी आने लगा। लेकिन रात को जब भी आता है तो दिमाग में एक डर तो है, कब्रिस्तान है, क्या होगा क्या होगा क्या होगा। अब कुछ दस पंद्रह दिन वो आया तो धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आ गया, भाई कुछ नहीं होता है, पंद्रह दिन से मैं आ रहा हूँ, कुछ नहीं होता है, कोई ऐसा भूत पिशाच डायन कुछ भी नहीं मिलता है, कोई बात नहीं। अब क्या हुआ, गांव में एक बहुत बड़े आदमी की मृत्यु हो गई, बहुत बड़ा आदमी। तो बड़ा आदमी है तो उसके लिए बड़ी कब्र खोदी जाएगी। तो उसको दफनाने के लिए एक बड़ी सी कब्र खोदी गई थी, मतलब दस बारह फीट जो है गहरी कदर कब्र खोदी गई थी, और चौड़ी भी इतनी थी, लंबी भी इतनी थी। अब ये बेचारा थका हारा अंधेरे में ऐसे चला आ रहा है और गलती से उस कब्र में गिर गया। कब्र में गिर गया तो पहले तो एकदम पैनिक हो गया, हे बाप रे क्या हुआ, कहाँ गिरा मैं, क्या हुआ, कब्रिस्तान में किसी ने खींच लिया, भूत आ गया, क्या हुआ। फिर उसको पता चला कि ये बहुत बड़ा खड्डा है, शायद कोई मर गया है, उसको दफनाने के लिए खोदा गया है, ठीक है। अब पहले तो उसने बहुत छलांग लगाने की कोशिश की, बहुत कूदा, बहुत निकलने की कोशिश की, लेकिन दो तीन जगह से छिल भी गया बेचारा, निकल नहीं पाया। फिर उसको समझ में आ गया कि मैं इस खड्डे से नहीं निकल सकता, अब या तो सुबह कोई मुझे देखे या कोई दूसरा आदमी आए वही मुझे निकालेगा। तो वो कोने में जाके आराम से ऐसे करके बैठ गया कि अब इंतजार करने के सिवा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं। अब एक पिया हुआ आदमी, दारू पिया हुआ आदमी गलती से उस रास्ते चढ़ गया। अब दारू पिया वाला आदमी तो नशे में है, पता नहीं है दुनिया किधर जाए, तो ऐसे लड़खड़ाते लड़खड़ाते चलते चलते वो भी उस खड्डे में गिर गया। अब वो जब खड्डे में गिरा तो आधा नशा तो वहीं पे उतर गया उसका। फिर अचानक से उसने देखा खड्डे में गिर गया, बाहर निकलने की बहुत कोशिश की, पांच मिनट तक कोशिश की, पैनिक हो गया, सारा नशा उतर गया, लेकिन निकल नहीं पाया। तो वो जो कोने में बैठा था वो देख रहा है सब कुछ, ये दूसरा भी कोई गिरा है।
लेकिन पहले उसको कोशिश करने दो, उसने पूरी कोशिश कर दी। जब वो ऐसे करके खड़ा खड़ा देख रहा है क्या करे कैसे निकले, तो वो पीछे जो बैठा था वो सोच रहा है बेचारे को जाके बता दूं कि तू अकेला नहीं मैं भी हूं। तो उसने पीछे से कंधे पे हाथ रखा और कान में धीरे से कहा कि तुम यहां से नहीं निकल पाओगे। कब्रिस्तान, उसमें अंधेरा खड्डा, उसमें कोई कंधे पे हाथ रख के बोले कि तुम यहां से निकल नहीं पाओगे, तो ये जो दूसरा आदमी था उसकी तो हालत इतनी खराब हो गई, वो पता नहीं बंदर बन गया क्या बन गया। उसने जो जंप लगाया वो दस फीट खड्डे को कूद के बाहर निकल गया। क्यों? इमरजेंसी पावर एक्टिवेट हो गई। तो मोटिवेशन जो है ना वो आपके अंदर इमरजेंसी पावर को एक्टिवेट करता है, वो आपको कैसे भी खड्डे से निकाल सकते हैं। दोस्तों अभी दस मिनट का टाइम है, मैं आज उस टॉपिक पे भी जाऊंगा कि कैसे करके इस महीने हम लोग को काम करना है और क्या-क्या टारगेट सेट करने हैं, मंथली प्लानिंग हम लोग कैसे सेट करेंगे। तो एक बार फिर से मैं एक स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूं, ठीक है। मैं थोड़ा सा स्पीड में जाऊंगा क्योंकि हमारे पास टाइम कम है। सबसे पहली चीज जो है, टारगेट जो है ना वो दो लोगों के लिए सेट होता है, एक आपके लिए भी सेट होगा, एक टीम के लिए भी सेट होगा। मतलब कि जितनी भी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं, एक आपको खुद भी करनी है और आपकी टीम से भी करानी है। कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ अपने टारगेट सेट करते हैं, सर मैं इस महीने दस ज्वाइनिंग करूंगा, आपकी टीम में तो चार प्लानर है, वो उनका पता नहीं सर मैं करूंगा, तो ये अधूरा काम। दूसरा क्या करता है, सर मेरी टीम में चार लोग हैं, वो दो दो तीन तीन को ज्वाइन कराएंगे, आप क्या करोगे, मैं ध्यान रखूंगा कि वो इस काम को करते हैं। अरे भाई ध्यान नहीं रखना है, आपको अपना भी टारगेट सेट करना है, टीम का भी टारगेट सेट करना है। सबसे पहला टारगेट सेट करना है, इस महीने आपकी टीम में नई ज्वाइनिंग कितनी आएगी। ये सबसे पहला क्यों है, क्योंकि ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ज्वाइनिंग से मेरा मतलब है दो हजार बिजनेस वॉल्यूम, मैं उससे नीचे की कोई बात नहीं करता हूं, उससे नीचे मैं ज्वाइनिंग नहीं मानता हूं, ठीक है। तो दो हजार बिजनेस वॉल्यूम या उससे ज्यादा आपकी टीम में इस महीने कितनी ज्वाइनिंग आप कराएंगे, कितनी आपकी टीम कराएंगे, ठीक है, ये आपको सबसे पहले लिखना है। दूसरा महीना, इस महीने होम मीटिंग कितनी होगी। देखिए ऊपर वाला जो है ना वो रिजल्ट है, परिणाम है, नीचे वाला जो है ना वो मेहनत है। होम मीटिंग होगी तो ज्वाइनिंग ऑटोमेटिक होगी, लेकिन आपने ज्वाइनिंग का टारगेट सेट कर दिया, फिर प्लान शो कर होम मीटिंग का टारगेट सेट नहीं किया, तो फिर आपका टारगेट अचीव नहीं होगा दोस्तों। इसलिए आपको न्यू ज्वाइनिंग का भी सेट टारगेट सेट करना है और उसको पूरा करने के लिए आपको होम मीटिंग का टारगेट सेट करना है। अगर आपने अभी तक एक भी होम मीटिंग नहीं की है तो इस महीने आप फिर भी तीन होम मीटिंग का टारगेट लीजिए, ठीक है। अच्छा, मैं ये देख रहा हूं कि मैं home meeting home meeting home meeting तो पिछले सात साल से कर रहा हूं, लेकिन बहुत लोग ना वो सुनते हैं और वो बोलते हैं सर आपको पता है भगवान ने दो कान क्यों दिए हैं, एक कान से सुनने के लिए और दूसरे कान से निकालने के लिए, और वो नहीं करते होम मीटिंग। लेकिन बहुत से साथी बहुत जबरदस्त तरीके से होम मीटिंग करते हैं, मतलब इतनी होम मीटिंग करते हैं कि आप अंदाजा नहीं लगा पाओगे, कई सारे करते हैं। हाँ, मैं ये भी मानता हूं कि बहुत से साथी करते हैं, शायद मुझे पता नहीं होगा, लेकिन मैं आपके सामने एक लीडर को यहाँ पे लाना चाहूंगा। आ, मैं ज्योता मैडम से एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप एक बार अनम्यूट कीजिए।
My recharge morning madam. Headphone चलबे ना, हेडफोन छाड़ते होवे, हेडफोन निकाल दीजिए पूरा। हाँ, अभी आपका आवाज आ रहा है। मैडम आप बताइए, आपने पिछले दस दिन में कितनी होम मीटिंग की?
सर अ, दस दिन में मैं अ, खुद किया है six home meeting.
Six home meeting. आपकी टीम में कितनी होम मीटिंग हुई होगी?
Sir team में तो अ, हर दिन अ, चार होम मीटिंग तो होता ही है। चार से पांच होम मीटिंग टीम में होता है। खुद को छोड़ के।
तो ये जुलाई महीने में थर्टी फर्स्ट डे थे, तो हम मान लीजिए पच्चीस दिन मान लेते हैं, तो चार के हिसाब से क्या आपकी टीम में सौ होम मीटिंग हुई है?
जी। जी सर, होता ही है। होता है।
अच्छा, होम मीटिंग में क्या लोग बोलते हैं होम मीटिंग में लोग नहीं आते, आपकी मीटिंग में एक होम मीटिंग में ज्यादा से ज्यादा कितने लोग आए?
सर एक होम मीटिंग में लगभग अ, पाँच से सात आदमी तो आते ही है।
हाँ, वो एवरेज है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा एक कोई ऐसी होम मीटिंग हुई जिसमें बहुत लोग आ गए?
अ, ज्यादा सर मेरे टीम में जैसे बीना मैडम एक होम मीटिंग किए थे, राखी मैडम ने किए थे वहाँ पे ट्वेंटी सेवन किसी के अ, वहाँ पे ट्वेंटी सेवन भी आए थे।
मतलब इनवाइटी या सब मिला के?
आदमी। हाँ सर।
इनवाइटी ट्वेंटी सेवन आए थे सब मिला के?
Invitee sir, invitee sir, new invitee सत्ताईस था, ट्वेंटी सेवन। और एक होम मीटिंग में फोर्टीन भी था।
सत्ताईस इनवाइटी। तो आप लोग को रिजल्ट आता है?
जी सर, बहुत अच्छा आता है।
दस हजार रुपए का प्रोडक्ट सेल होता है?
हाँ सर, वहाँ पे इतना प्रोडक्शन नहीं होता है।
हम्म।
होता है दो चार अ, छह हजार भी होता है, लेकिन दस हजार नहीं हुआ है अभी तक। अ, लेकिन ज्वाइनिंग बहुत होता है वहां से। वो ज्वाइनिंग से दो तीन हजार तो होता ही है एक एक ज्वाइनिंग से।
अच्छा,
दो हजार के नीचे कोई ज्वाइनिंग।
मतलब वो लोग जो आते हैं वो फिर बाद में ज्वाइन करते होगे ऐसा?
जी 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 सर, और फॉलो अप में ज्वाइनिंग होता है। जी सर।
अच्छा, तो आपका बिजनेस ऐसे बढ़ रहा है दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट?
जी सर, जी सर, इस महीने में मेरा एक लाख अ, एक लाख थर्टी सेवन थाउजेंड बढ़ा है।
अच्छा, परसेंटेज वाइज कितना होगा ये, पंद्रह बीस परसेंट होगा परसेंटेज वाइज?
ग्रो हुआ है। जी सर, वो तो हो, हो गई सर।
अच्छा चलिए ठीक है, बढ़िया, थैंक यू वेरी मच। दोस्तों और भी कई सारे लीडर हैं, मैं आपको अगर यहाँ पे ये, ये सेशन चलाऊं तो मेरा एक घंटा कम पड़ जाएगा। और भी हमारे, अ, बंगाल की बहुत सी टीमें हैं जहाँ पे लोग होम मीटिंग करते हैं, हमारे नागालैंड की टीमें हैं, आसाम की टीमें हैं, गुजरात की टीम बहुत शानदार तरीके से होम मीटिंग करती है। अ, लेकिन आज समय कम है तो मैंने एक, अ, लीडर को बुला लिया क्योंकि मैं ट्रैक कर रहा था, ये एक लगातार होम मीटिंग कर रहे थे तो ठीक है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि भाई होम मीटिंग एक सक्सेसफुल प्लानिंग है और इसको जो लोग करते हैं उनको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिल रहा है, बहुत ही शानदार। तो उनको मिलेगा तो आपको भी रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि वो my recharge की होम मीटिंग कर रहे हैं तो आप भी, आप भी तो my recharge की होम मीटिंग कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो नंबर ऑफ होम मीटिंग वो टारगेट, जैसे ये तो, अ, दस दिन में इन्होंने छह मीटिंग कर दी है, तो मुझे लगता है ये और भी फिगर बढ़ता जाएगा। उसके बाद नंबर ऑफ लिस्ट बिल्डिंग, जो लोग मीटिंग में जुड़ते हैं उनमें से कितने लोगों का आप लिस्ट बनाओगे, ये भी आपका टारगेट होना चाहिए। फिर उसके बाद आपका टारगेट होना चाहिए नंबर ऑफ prospecting प्रैक्टिस, कि भाई लोगों को बुलाए कैसे, ठीक है ना। उसमें हमने तीन, अभी मेरे जयपुर में था तो मैंने तीन मेथड बताई कि एक ये पर्टिकुलर मेथड है, अगर ये आपको हार्ड लगती है तो फिर ऐसे करो, ये हार्ड लगती है तो ऐसे करो। तो जो सबसे नीचे वाली है वो तो मतलब छोटा बच्चा भी कर लेगा, वो भी है। और उसके बाद इस महीने आपकी टीम में कितने लोग नए प्लान दिखाना शुरू करेंगे और नए होम मीटिंग करना शुरू करेंगे, वो आपको ये पांच प्रकार के टारगेट लेके आपको चलना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आप काम कैसे शुरू करोगे, तो जो भी लोग जुड़ते हैं आपके साथ पहले उनको आप प्रोडक्ट दिला दीजिए। प्रोडक्ट के बाद आप उनके साथ वन टू वन मिलिए और उनको बताइए कि आप कैसे इस बिजनेस से एक इनकम क्रिएट कर सकते हैं। अगर वो इंटरेस्ट लेते हैं, देखिए यूजर बनेंगे होम मीटिंग में, फिर यूजर कुछ लोग बिजनेस में कन्वर्ट हो गए, कुछ लोग बाद में कन्वर्ट हो गए, लेकिन वो होते ही है क्योंकि हमारा प्रोडक्ट इतना शानदार है। एक बार प्रोडक्ट चलता है तो फिर वो अपने आप चलता है, ठीक है। लोग बोलते हैं प्रोडक्ट को पैर नहीं लगे, लेकिन my recharge के प्रोडक्ट अपने आप चलते हैं। फिर उनका माइंडसेट किया आपने काम करने के लिए, फिर उनके घर पे मीटिंग करना शुरू किया और वहां से फिर आपका काम आगे बढ़ा, ठीक है। तो ये एक घंटे का टॉपिक है, मैं और डिटेल में नहीं जाऊंगा इसमें, आज तक इतना इनफ है, ठीक है। तो ये टारगेट्स आप लोग को सेट करने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि वो टारगेट्स जो है ना, फिर उसका एक बैनर भी बनता है और वो आज या तो कल वो पोस्ट हो जाना चाहिए। यहाँ पे एक सजेशन मैं आपको देना चाहूंगा, आप पूरे महीने का जो टारगेट है ना वो अपनी डायरी में रखो खाली, लेकिन आप टारगेट लेके जाओ दस दस दिन का। कुछ लोग बोलते हैं सर पांच दिन का करे तो फिर आप ना इस काम को करेंगे नहीं। हर पांच दिन बाद जब टारगेट सेट करने बैठेंगे ना, आप बिजी हो जाएंगे, आप उस काम को कर नहीं पाएंगे। इसलिए दस दिन का रखो, ठीक है ना, कि भाई एक से लेकर दस तारीख तक के टारगेट सेट करो पहले। जैसे मान लीजिए किसी लीडर ने सोचा है कि मुझे इस महीने जो है पंद्रह लोग को ज्वाइन कराना है, तो एक से लेकर दस तारीख में मेरा कम से कम पांच ज्वाइनिंग तो आना चाहिए। वो आपने क्या किया, आपने टारगेट को ब्रेक कर दिया, टुकड़ों में कर दिया, और टुकड़ों में करना आसान हो जाता है, ठीक है ना। बड़ी बड़ी जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है ना, वो छोटे छोटे टुकड़ों में अलग अलग प्रकार की टीमें उसको संभालती हो रही है। जब आप बड़ी सी कंपनी में जॉब करते हैं, एल एन टी हो गया, एबीबी हो गया, वहां पे इस प्रकार की चीजें होती है। मेरे कुछ दोस्त जॉब करते हैं, मैं उनसे पूछता हूँ कि आपकी कंपनी काम कैसे करते हैं, बोला वो हमें नहीं पता, हमें तो बस ये एक प्रोसेस है, इसमें हमें इतना इतना देखना होता है। तो आप एक से लेकर दस तारीख के टारगेट सेट करें, टेन परसेंट का रेशियो है, छह सौ लोग इस मीटिंग में है तो साठ लोग इसको करेंगे, साठ ही करेंगे। अब आपको ये डिसाइड करना है कि वो साठ में आना है कि पांच सौ चालीस में आना है, ठीक है ना। ये डिसीजन आपको लेना है, ये डिसीजन मैं नहीं ले सकता। तो उसका पोस्टर बनाए और सारी जगह पे पोस्ट करें, जिससे कि आपको पता चले, आपकी टीम को पता चले कि आप इस महीने पहली तारीख को कहाँ पे है, दूसरी तारीख को कहाँ पे है, तीसरी तारीख को कहाँ पे है, चौथी तारीख को कहाँ पे है, पांचवी तारीख को कहाँ पे है, ठीक है। और अगर सच में कामयाब होना है, अगर सच में आगे बढ़ना है तो आज पहली तारीख है, ये अगस्त महीना बहुत शानदार महीना है। हमारा देश अगस्त महीने में ही आजाद हुआ था, पंद्रह अगस्त का त्योहार आ रहा है, ठीक है, अगस्त क्रांति भी हुई थी अगस्त महीने में। तो इस शुभ महीने को ध्यान में रखते हुए आप जो है इस महीने डायमंड क्लब शुरू कर दीजिए, ठीक है। ये मैं आपको एक एडिशनल एडवाइस देना चाहूंगा फ्री में कि इस महीने आप डायमंड क्लब शुरू कर दीजिए और पहली दूसरी तारीख को ही कर लीजिए, तो दस तारीख तक हो सकता है कि आप अपनी टीम से भी डायमंड क्लब कराएंगे। अगले गुरुवार को मैं पूछूंगा कि कितने लोगों ने इस सलाह को माना है और उन्होंने डायमंड क्लब करना शुरू किया, मैं उन लोगों से जरूर मिलना चाहूंगा। तो दोस्तों बड़ा मजा आया, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक था आज, और एक ही चीज के ऊपर हमने बात की, सेल्फ इमेज, खुद को कैसे देखते हैं हम, उसके ऊपर हमने बातचीत की और उसको कैसे मजबूत करें उसके ऊपर भी हमने बातचीत की, उसमें थोड़ा डिटेल में भी गए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसे इंप्लीमेंट करेंगे, क्योंकि एमडी सर कहते हैं कि knowledge never creates results but applied knowledge creates results. जो ज्ञान इस्तेमाल में आता है उससे हमें परिणाम मिलता है। तो मिलते हैं कल सुबह साढ़े छह बजे, क्योंकि जो सीखेगा वो जीतेगा। Wish you all the best, be the best, my recharge is the best. जय my recharge, जय आयुर्वेदा, जय हिंद।